हेलो दोस्तों, welcome back to my channel. आज इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं मेडिसिन Pyrigesic 650 tablet के बारे में, उसके यूज़ के बारे में, उसके Side effects के बारे में, उसके Dose के बारे में और वो कौन-कौन सी बातें हैं जो इस मेडिसिन को लेने से पहले हमें ध्यान रखनी जरूरी है। Pyrigesic 650 tablet East India pharmaceuticals work limited की एक मेडिसिन है जो सिर्फ एक मेडिसिन की कंपोजिशन के साथ आती है, जो है पैरासिटामोल 650 मिलीग्राम्स। पैरासिटामोल आपके शरीर में वैसे केमिकल मैसेंजर्स जो दर्द और बुखार के लिए जिम्मेदार होते हैं, उन्हें आपके शरीर से हटाने का काम करता है। आसान भाषा में इस मेडिसिन की यूज़ की बात करें तो ये मेडिसिन सिर दर्द, माइग्रेन की दिक्कत, दांतों में दर्द, जोड़ों में दर्द, गले में खराश, गठिया या फिर मांसपेशियों में दर्द के इलाज के लिए डॉक्टर इस मेडिसिन को यूज़ करने की सलाह देते हैं। इस मेडिसिन के कई सारे Side effects भी देखने को मिलते हैं, जैसे इनडाइजेशन की दिक्कत यानी कि खट्टी ढकार आना, पेट दर्द, उल्टी होना या उल्टी होने की संभावना उत्पन्न होना, बेचैनी होना, पेट खराब होना या फिर लो ब्लड प्रेशर की दिक्कत। इसलिए इस मेडिसिन को बिना डॉक्टर की सलाह के यूज़ ना करें और अगर इस मेडिसिन के यूज़ से आपको ऐसी कोई भी दिक्कत आ रही हो तो अपने डॉक्टर से कंसल्ट ज़रूर करें। अब बात करते हैं इस मेडिसिन की Dose के बारे में, तो ये मेडिसिन खाना खाने के बाद लिया जाता है। इस मेडिसिन को तोड़कर या चबाकर नहीं लेना है। इस मेडिसिन की दो खुराक के बीच कम से कम चार घंटे का अंतर होना आवश्यक है। इस मेडिसिन की खुराक 24 घंटे में चार से ज़्यादा नहीं होनी चाहिए। इस मेडिसिन को 12 वर्ष से अधिक उम्र वाले व्यक्ति के लिए ही इस्तेमाल किया जाना चाहिए। अब सबसे ज़रूरी बात, इसे लेना कितने बार है? तो दोस्तों, इस मेडिसिन की खुराक आपके प्रॉब्लम्स और कई सारे नियमों पर डिपेंड करती है, जैसा कि मैंने आपको बताया। इसलिए इस मेडिसिन को बिना किसी डॉक्टर की सलाह के यूज़ ना करें और डॉक्टर ने जैसा Dose बताया है उसी को फॉलो करें। अब बात करते हैं उन बातों की जो आपको इस मेडिसिन को लेने से पहले ध्यान रखनी ज़रूरी है। अगर आपको किडनी या लीवर की कोई प्रॉब्लम हो, अगर आप पैरासीटामोल कंपोजिशन की कोई और मेडिसिन ले रहे हो, अगर आप बहुत ज़्यादा शराब का सेवन करते हो या फिर आप किसी मानसिक बीमारी से पीड़ित हो, ऐसी कोई बात अगर आपके साथ हो तो इस मेडिसिन को लेने से पहले इन बातों को अपने डॉक्टर को ज़रूर बताएं। इस मेडिसिन का ओवरडोज या फिर गलत Dose आपके सेहत के लिए हानिकारक भी हो सकता है। इसी के साथ दोस्तों, इस छोटी सी जानकारी के साथ मैं अपने वीडियो को यहीं समाप्त करता हूं। और अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई हो तो मेरे वीडियो को लाइक ज़रूर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।